नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। inter वार्षिक परीक्षा के लिए 1522 और मैट्रिक के लिए एक केंद्र बनाए गए। शिक्षकों के फोन से बात करने पर लगी पाबंदी। शिक्षक भर्ती परीक्षा के इस पेपर में क्वालिफाई होना जरूरी नहीं। एक निश्चय चाहिए, एक नीतीश चाहिए, पटना में लगे पोस्टर। आईपीएल 2024 में लागू हुआ नया नियम। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। inter वार्षिक परीक्षा के लिए 1522 और मैट्रिक के लिए एक केंद्र बनाए गए। Bihar बोर्ड की ओर से inter और मैट्रिक की परीक्षा के लिए केंद्र निर्धारित कर दिया गया है, जिसके तहत inter वार्षिक परीक्षा का आयोजन 1522 केंद्र पर और मैट्रिक वार्षिक परीक्षा का आयोजन एक केंद्र पर होगा। मालूम हो कि बोर्ड की ओर से केंद्र का निर्धारण सभी जिला शिक्षा कार्यालय से प्राप्त सूची के आधार पर किया गया है। मालूम हो कि वर्ष 2023 में inter की परीक्षा के लिए एक परीक्षा केंद्र बनाए गए थे, तो वहीं मैट्रिक की परीक्षा के लिए 1525 परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। ऐसे में इस बार परीक्षा कदाचार मुक्त हो सके, इसके लिए परीक्षा केंद्रों की संख्या में बढ़ोतरी कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बोर्ड के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार inter की परीक्षा की शुरुआत 1 फरवरी से होगी, तो वहीं मैट्रिक की परीक्षा की शुरुआत 15 फरवरी से होगी। शिक्षकों के फोन से बात करने पर लगी पाबंदी। इन दिनों Bihar की शिक्षा व्यवस्था को सुधारा जा सके, इसके लिए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई फरमान जारी किए गए हैं, जिनमें से कई फरमान ऐसे भी हैं जिनको लेकर शिक्षक संघ और शिक्षकों के बीच नाराजगी बनी हुई है। बता दें कि अब के के पाठक के द्वारा शिक्षकों के ऊपर एक और सख्ती बढ़ा दी गई है। दरअसल डीईओ के द्वारा निर्देश देते हुए कहा गया है कि कोई भी शिक्षक कक्षा के दौरान मोबाइल का इस्तेमाल नहीं करेंगे और अगर ऐसा होता है तो प्रखंड जिला शिक्षा पदाधिकारी संबंधित स्कूल के प्रधानाध्यापक से जवाब मांग सकते हैं और इसकी रिपोर्ट जिला शिक्षा कार्यालय को किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने यह भी निर्देश दिया है कि स्कूलों के अंदर गंदगी नहीं होनी चाहिए। अगर निरीक्षण के दौरान स्कूल में गंदगी पाई जाती है तो उसके जिम्मेदार प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी और वहां के प्रधानाध्यापक होंगे। कर्पूरी छात्रावास में बढ़ेगी 50-50 बेड की संख्या। राज्य सरकार के द्वारा Bihar के जिलों में पिछड़ा एवं अति पिछड़ा कल्याण विभाग द्वारा तैयार किए गए जननायक कर्पूरी ठाकुर छात्रावास में 50-50 बेड की संख्या बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि इसको लेकर Bihar सरकार के भवन निर्माण विभाग के द्वारा जिलों से नए बेड बढ़ाने की स्थिति में नए कमरों के निर्माण की संभावना से संबंधित प्रस्ताव की मांग की गई है। इस बारे में भवन निर्माण विभाग से मिले जानकारी के अनुसार यह निर्णय हाल ही में हुई बैठक में लिया गया था। वहीं इस बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि इस काम को प्राथमिकता के आधार पर पूरा किया जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिकांश छात्रावास 100 बेड के होते हैं।
कोर्ट में सुरक्षा के व्यापक इंतजाम को लेकर JS Gangwar का बयान। बीते कुछ दिनों पहले Bihar की राजधानी पटना से सटे दानापुर कोर्ट कैंपस में दिन दहाड़े कैदी को गोली मार दी गई थी। ऐसे में इस तरह की घटनाओं पर नकेल कसा जा सके, इसके लिए पुलिस एक्शन मोड में आ गई है। बता दें कि एडीजी मुख्यालय JS Gangwar के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि पुलिस मुख्यालय द्वारा राज्य सरकार के हस्तक्षेप से राज्य के सभी न्यायालयों की सुरक्षा ऑडिट के लिए कमेटियां बनाई गई हैं। कोर्ट परिसर की सुरक्षा के लिए आपातकालीन परिस्थितियों के लिए मॉक ड्रिल और फायर फाइटिंग जैसी महत्वपूर्ण बिंदुओं को ध्यान में रखा जाता है। पुलिस महानिदेशक Bihar के आदेश से पटना सदर कोर्ट तथा गया के सदर कोर्ट का सिक्योरिटी ऑडिट सीआईएसएफ के विशेषज्ञों और सीआईएसएफ के मानक के अनुसार कराने के लिए पत्राचार किया गया था। इसकी सहमति मिल गई है। अब जल्द ही इस संबंध में आगे की कार्रवाई की जाएगी। राज्य के अठारह दशमलव तीन फीसदी स्कूलों में ही है कंप्यूटर सुविधा। एनसीईआरटी की ओर से जारी एक रिपोर्ट के अनुसार Bihar राज्य में सरकारी और निजी स्कूल को मिलाकर केवल अठारह दशमलव तीन फीसदी स्कूल ऐसे हैं जहां कंप्यूटर की सुविधा है। बता दें कि एनसीईआरटी की ओर से नई शिक्षा नीति 2020 को लेकर स्कूलों का एक सर्वे किया गया, जिसमें यह जानकारी सामने आई है। मालूम हो कि नई शिक्षा नीति 2020 के तहत कक्षा एक से बारहवीं तक के छात्रों को कंप्यूटर की शिक्षा दी जानी है। वहीं सर्वे से यह भी जानकारी सामने आई है कि राज्य के सत्तर फीसदी स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षक नहीं है और जहां पर भी वह हैं वहां कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है। वहीं अगर सरकारी स्कूल की बात करें तो कक्षा एक से पाँच तक के स्कूलों में कंप्यूटर ही नहीं है। वहीं छठी से आठवीं तक दस हजार स्कूलों में ही आईसीटी लैब के तहत कंप्यूटर लगाए गए हैं। शिक्षक भर्ती परीक्षा के इस पेपर में क्वालिफाई होना जरूरी नहीं। बीते दिन Bihar लोक सेवा आयोग के परीक्षा नियंत्रक के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के दूसरे चरण में वर्ग एक से पाँच को छोड़कर अन्य सभी वर्गों के विषयों की परीक्षा में भाग एक भाषा के अंक को शून्य कर दिया गया है। ऐसे में अब केवल वर्ग एक से पाँच के भाग एक भाषा के प्राप्तांक को मेरिट लिस्ट तैयार करने में प्रयोग किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रश्न पत्र के पहले खंड के 30 प्रश्नों में 22 प्रश्न हिंदी और 8 प्रश्न अंग्रेजी से पूछे गए। इस खंड में अभ्यर्थियों को 30 फीसदी अंक लाना अनिवार्य था। इसमें हिंदी और अंग्रेजी दोनों से अलग अलग 30 फीसदी अंक नहीं लाकर बल्कि 9 अंक लाना था, लेकिन अब इसे हटा दिया गया है। Bihar के इकतीस अपराधियों पर इनाम की घोषणा। एसटीएफ यानी Special Task Force के द्वारा राज्य के इकतीस अपराधियों पर इनाम की घोषणा की गई है, जिसमें इन इकतीस अपराधियों में से पंद्रह अपराधियों पर तीन लाख रुपए, बारह पर दो लाख रुपए और चार पर एक लाख रुपए इनाम की घोषणा तय की गई है। बता दें कि इन इकतीस अपराधियों में जिनके नाम शामिल हैं उनमें वैशाली का राज विवेक उर्फ विवेक उर्फ फिरंगी, राकेश कुमार उर्फ छोटू, दिल्ली कुमार सिंह उर्फ छोटू उर्फ दिलीप कुशवाहा, रवि सहनी, आलोक सिंह उर्फ आलोक कुमार, विकास महतो उर्फ जॉन राइट, राजू पटेल उर्फ राजू सिंह एवं इंद्रसेन कुमार, बेगूसराय का नगीना महतो उर्फ नागो महतो, सुधीर सिंह उर्फ लंबुआ, शशि ठाकुर, नीतीश कुमार, महेश महतो एवं गंगा महतो, मधेपुरा का जनेश्वर यादव, प्रमोद यादव, गोपालगंज का मनीष कुशवाहा, नवादा का छोटू यादव उर्फ विनय यादव, शिवहर का विशाल झा उर्फ राजा, भोजपुर का दीपक पांडे एवं सलीम मियां उर्फ मुन्ना, सिवान का गोलू सिंह, गया का बैजनाथ मांझी शामिल है।
Bihar में यहाँ कैदी दे रहा बीए पार्ट एक की परीक्षा। Bihar के बघा के रामनगर में स्थित एपीजे अब्दुल कलाम डिग्री महाविद्यालय में नरकटियागंज टीपी वर्मा कॉलेज के परीक्षा का सेंटर निर्धारित था। ऐसे में इस परीक्षा में शामिल होने के लिए करीब 150 परीक्षार्थी वहां पहुंचे थे, लेकिन एक परीक्षार्थी वहां ऐसा भी दिखा जो पुलिस की अभिरक्षा में स्नातक की परीक्षा देने के लिए एक हाथ में हथकड़ी और एक हाथ में पेन और एडमिट कार्ड लेकर परीक्षा केंद्र पर पहुंचा था। बता दें कि इस परीक्षार्थी का नाम अजय राम है, जिस पर केस दर्ज है और वह जेल में बंद था। ऐसे में उसका भविष्य खराब न हो, इसको ध्यान में रखते हुए प्रशासनिक पहल पर और न्यायालय के आदेश पर उसे परीक्षा देने की अनुमति प्रदान की गई थी, जिसके बाद वह उस परीक्षा में मजिस्ट्रेट व पुलिस की कड़ी सुरक्षा के साथ पहुंचा। मालूम हो कि अजय राम की गिरफ्तारी एक सप्ताह पहले शिकारपुर थाना क्षेत्र के पिपरा में मारपीट मामले में की गई है। आम के पेड़ से शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश भी की जाती है, लेकिन शराब तस्करी के द्वारा नए नए तरीकों से तस्करी को अंजाम दिया जाता है। बता दें कि ताजा मामला Bihar के मुजफ्फरपुर के सकरा थाना क्षेत्र के मुरौल प्रखंड अंतर्गत महमूदपुर मोहन गाँव का है, जहाँ सकरा थाना पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए आम के बगीचे से वहां मौजूद एक आम के पेड़ पर से सात कार्टन विदेशी शराब बरामद किए गए और साथ ही पुलिस के द्वारा नीचे झाड़ियों से भी अट्ठाईस कार्टन विदेशी शराब बरामद किए गए हैं। फिलहाल पुलिस के द्वारा शराब को जब्त कर लिया गया है और एक युवक झुनझुन कुमार के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। BPSC ने द्वितीय औपबंधिक उत्तर किया जारी। दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के कई विषयों का औपबंधिक उत्तर Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया है। ऐसे में इस औपबंधिक उत्तर में अगर किसी अभ्यर्थी को किसी तरह की कोई आपत्ति है तो वो अपनी आपत्ति 20 दिसंबर 2023 यानी कि कल तक दर्ज करवा सकते हैं। मालूम हो कि प्रत्येक आपत्ति पर अभ्यर्थियों को पाँच सौ रुपए देने होंगे। वहीं आठ दिसंबर को आयोजित सोलह विषय और दस दिसंबर को आयोजित छठी से आठवीं के उर्दू विषय से प्राप्त आपत्तियों की समीक्षा के बाद द्वितीय औपबंधिक पत्र जारी किया जाएगा और फिर फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। ऐसे में पूरी संभावना जताई जा रही है कि रिजल्ट दिसंबर के अंतिम सप्ताह में घोषित कर दिया जाएगा। इसके लिए आयोग की ओर से तैयारी की जा रही है। एक निश्चय चाहिए, एक नीतीश चाहिए, पटना में लगे पोस्टर। एक तरफ जहां आज यानी कि उन्नीस दिसंबर को देश की राजधानी दिल्ली में इंडिया गठबंधन की बैठक हो रही, तो वहीं दूसरी ओर Bihar की राजधानी पटना के सड़कों पर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के समर्थन में पोस्टर लगा दिए गए हैं। बता दें कि इस पोस्टर में लिखा गया है कि अगर सच में जीत चाहिए तो फिर एक निश्चय और एक नीतीश चाहिए। मालूम हो कि इस पोस्टर के जरिए सीएम नीतीश के समर्थक नीतीश कुमार को इंडी अलायंस की ओर से पीएम उम्मीदवार घोषित करने की मांग कर रहे हैं। हालांकि इस बात की जानकारी सामने नहीं आई है कि पटना के सड़कों पर यह पोस्टर किसके द्वारा लगाया गया है। मालूम हो कि इससे पहले भी कांग्रेस विधायक और JDU के नेता के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन का नेतृत्व सौंपने की मांग की गई थी।
आरजेडी एमएलसी सुनील कुमार सिंह ने अप्रत्यक्ष रूप से सीएम नीतीश पर बोला हमला। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के भाई कहे जाने वाले आरजेडी एमएलसी सुनील कुमार सिंह के द्वारा एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शराबबंदी और पटना संग्रहालय से पुराने म्यूजियम तक बनने वाली टनल के नामकरण को लेकर अप्रत्यक्ष रूप से तीखा तंज कसा गया है। बता दें कि इसको लेकर सुनील कुमार सिंह के द्वारा दो पोस्ट शेयर किया गया है, जिसमें पहले पोस्ट में उनके द्वारा लिखा गया है कि मेरी प्रबल इच्छा है कि गरीब जनता के टैक्स से Bihar संग्रहालय पटना से राजगीर तक एक सुरंग बने जिसका नामकरण उनके ही नाम पर हो। वहीं दूसरे पोस्ट में उनके द्वारा लिखा गया है कि Bihar में शराबबंदी की हालत वही है जैसे मानिए कि किसी व्यक्ति का पूरा शरीर नंग धड़ंग हो और वह पैर में चांदी का पाजेब पहन रखा हो। इंडिया गठबंधन की बैठक पर बीजेपी का तंज। बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और Bihar के पूर्व उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन के द्वारा इंडिया गठबंधन पर तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि ये इंडी अलायंस भिंडी अलायंस बन जाएगा, इसमें आपस में ही टकराव है। नीतीश कुमार ने इस उम्मीद से गठबंधन बनाया कि उनको कुछ बनाया जाएगा, लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिला। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन का कुछ होना नहीं है, इनकी बैठक से हम लोग हताश नहीं है, बल्कि ये बैठक हताश और निराश लोगों की है। ये लोग तीन राज्यों के चुनाव में बुरी तरह चत हो गए हैं, इनका मोदी के सामने कोई मुकाबला नहीं है। ये बैठक इसलिए है कि बीजेपी मोदी जी को 400 के पार नहीं जाने देना है। इनका मकसद है कि बीजेपी को 375 या फिर 350 तक रोकना है, लेकिन हमारा दौरा 400 पार का है। आईपीएल 2024 में लागू हुआ नया नियम। आज यानी कि 19 दिसंबर 2023 को आईपीएल 2024 का ऑक्शन हो रहा है। ऐसे में इसी बीच अब आईपीएल के नियम में एक बड़ा बदलाव कर दिया गया है। दरअसल आईपीएल 2024 में अब तेज गेंदबाजों को प्रति ओवर दो बाउंसर डालने की अनुमति होगी। मालूम हो कि यह पहल बल्ले और गेंद के बीच मुकाबले की बराबरी करने के लिए की गई है। वहीं इस बदलाव को लेकर अनुभवी खिलाड़ी जयदेव उनादकट के द्वारा कहा गया कि यह अच्छी पहल है। मुझे लगता है कि यह गेंदबाज को बल्लेबाजों पर ज्यादा फायदा देने वाले कदम में से एक होगा। अब डेथ ओवर में तेज गेंदबाजों के पास ज्यादा ऑप्शन होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आईपीएल 2024 की शुरुआत 22 मार्च से मई के अंत तक में होने की संभावना है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव तीन छह रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य छह रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात तीन रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार एक रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव आठ चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ आठ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार सात रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव एक शून्य रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, राज्य के कितने फीसदी स्कूलों में कंप्यूटर सुविधा है? ऑप्शन ए अठारह दशमलव तीन, ऑप्शन बी बीस दशमलव चार, ऑप्शन सी तीस दशमलव पाँच, ऑप्शन डी इकतीस दशमलव आठ।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अठारह दशमलव तीन। अगला सवाल, inter वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए राज्य में कितने परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं? ऑप्शन ए एक हजार चार सौ इकहत्तर, ऑप्शन बी एक हजार पाँच सौ तिरासी, ऑप्शन सी एक हजार पाँच सौ बाईस, ऑप्शन डी एक हजार पाँच सौ पच्चीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एक हजार पाँच सौ बाईस। अगला सवाल, दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के जारी किए गए औपबंधिक उत्तर पर आपत्ति करने की अंतिम तारीख कब तक है? ऑप्शन ए उन्नीस दिसंबर, ऑप्शन बी बीस दिसंबर, ऑप्शन सी इक्कीस दिसंबर, ऑप्शन डी बाईस दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बीस दिसंबर। अगला सवाल, कर्पूरी छात्रावास में बेडों की संख्या में कितनी बढ़ोतरी होगी? ऑप्शन ए दस दस, ऑप्शन बी बीस बीस, ऑप्शन सी तीस तीस, ऑप्शन डी पचास पचास। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पचास पचास। अगला सवाल, भागलपुर में आज पेट्रोल की कीमत क्या है? ऑप्शन ए एक सौ आठ दशमलव दो छह, ऑप्शन बी एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए, ऑप्शन सी एक सौ आठ दशमलव सात तीन रुपए, ऑप्शन डी एक सौ सात दशमलव आठ चार रुपए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी एक सौ सात दशमलव आठ चार रुपए। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुमोद कुमार, जयम नौर, रमन कुमार, लालू ठाकुर, धीरज कुमार, ऋषिकेश शाह, अनवर करीम खान, नौशद राजा, मोहम्मद सकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी, नन्नू गोलू कुमार, गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, प्रिया कुमारी, कुश कुमार यादव, रवि कुमार राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आपके क्षेत्र के स्कूलों में बच्चों को और कौन-कौन सी सुविधाएं मिलनी चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।